नमस्कार दोस्तों, sarkari bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीपीएससी की तरफ से जो आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी 2022 में आएगी, कब तक आएगी, इस चीज़ के चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और आप देख ही सकते हो Allahabad high court R O A R O का अभी रिजल्ट आया हुआ है, उसमें क्या सारी चीज़ें थी, ठीक है। और अगर इसमें आप देखो तो यूपीपीएससी वाले में एक ट्रस्ट बना के अगर चलोगे तो इसमें कोई उस टाइप का धांधली टाइप का सीन उतना है नहीं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अगर आपने Allahabad high court R O A R O की अच्छे से तैयारी आपने कर रखी है तो इसकी तरफ मूव हो जाइए फटाफट, क्योंकि इसकी वैकेंसी जो है बहुत जल्दी आने वाली है, ठीक है। तो इसकी वैकेंसी के बारे में अगर बात करें तो इसकी वैकेंसी लगभग लगभग मान के चलिए नवंबर और जो है अक्टूबर नवंबर के बीच जो है आ सकती है। अभी तक जहां तक एक तरह से कह सकते हैं कोई ऑफिशियल notification है नहीं, बट हाँ ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि जो है वैकेंसी इसकी आने वाली है और अक्टूबर नवंबर के बीच में कभी भी आ सकती है, ठीक है। तो ये मैं बात कर रहा हूँ सन 2022 की, ठीक है। वो लगभग लगभग पहुँच ही जाएगा तेईस के करीब, ठीक है। तो इसके बीच में जो है आप लोग अच्छे से तैयारी कर लो, और तैयारी करने के बाद जब इसका notification आएगा तो आपको पता है कि जब इसका notification जब ये जारी करता है यूपी पीएससी के संस्था द्वारा, ठीक है, तो इसका एग्ज़ाम भी बहुत जल्दी हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए हमें अभी से, क्योंकि ऑलरेडी आपने तैयारी कर ही रखा है आर ओ आर ओ के लिए अच्छे से, पैटर्न के बारे में थोड़ा सा चेंजेस है, कुछ अच्छी चीज़, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो कि बिल्कुल डिफरेंट है Allahabad high court R O A R O से, ठीक है। तो उनके बारे में भी हम डिस्कस कर लेंगे। इसके लिए आपके, आपके लिए मैंने एक वर्ड में एक जो है मैंने एक नोट्स बना के रखा हुआ है, उसके, उसको मैं आपको दिखाता हूँ और समझाता हूँ कि इसके एग्ज़ाम पैटर्न्स क्या हो सकते हैं, ठीक है, और क्या होंगे। ये प्रॉपर ये लगातार चलता आ रहा है, ये एग्ज़ाम पैटर्न होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे ये मैंने आपको बता दिया है notification कब आएगी, ठीक है। तो आप तैयारी करते रहो और hundred percent, hundred, hundred percent sure है कि इसकी वैकेंसी जो है आएगी आएगी और बहुत ही अच्छा खासा पद होगा, ठीक है। अच्छा खासा पद इन the sense पिछली बार आप देखे तो तीन सौ, तीन सौ के करीब समथिंग था, तो ये मान के चलो लगभग लगभग इसी के बीच में जो है आपके, आपके जो है वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। तो आपको पता है कि पहले इसका एग्ज़ाम जो है प्री मेंस और इंटरव्यू भी होता था, ठीक है। लेकिन अभी कुछ सेक्शन में जो है अब इंटरव्यू का जो है ये पैटर्न जो है हटा दिया गया है, तो आपका प्री और मेंस सिर्फ होगा, ठीक है। तो ये दो चरणों में ही आपका एग्ज़ाम होगा। आप एक बार इस सिलेबस को अच्छे तरह से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा और आप लगातार प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है, इन सब चीज़ों को लेके। और लास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा, ये चीज़ें आप लोग जो है ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये आर ओ आर ओ Allahabad की तरह थोड़ा सा इसका चेंज है पैटर्न, ठीक है, इसको देख लीजिए। इसलिए तो यहाँ पे प्री और मेंस दोनों हो रहा है, और यहाँ पे आंसर राइटिंग भी आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखते हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये दो, यहाँ पे लिखा है कि परीक्षा दो चरणों में जो है कराई जाती है, जिसमें ही पहले चरण में जो आपका सिंपल जीएस आएगा जो कि 140 नंबर का होगा, वस्तुनिष्ठ टाइप का होगा, बहुविकल्पीय ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तथा सामान्य हिंदी में 60 प्रश्न होंगे।
ये चीज़ें सम्मिलित होंगी। तो आपका एक जीएस होगा और एक हिंदी होगा, पहला पेपर आपका जो होगा, ठीक है। और जिसके लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है, तीन घंटे आपको मिलेंगे इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। और एक चीज़ इसमें और भी है कि इसमें ऋणात्मक, यानी एक तरह से कह सकते हैं कि इसमें निगेटिव मार्किंग है ज़ीरो पॉइंट थर्टी थ्री का, यानी थ्री थ्री का, ठीक है, एक तिहाई आपका जो है नंबर कटेगा। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा एक तरह से मुश्किल का वो हो, हो जाता है, ठीक है। तो गलतियाँ करने पे आपको जो है वन एक बटा तीन जो है अंक कटेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे लिखा है यदि आप पहले पेपर में उत्तीर्ण होते हैं तो आपको दूसरे चरण मुख्य परीक्षा में निबंध लेखन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो यानी आप अगर पहले पेपर वाली जो सामान्य अध्ययन है और जो है हिंदी, जीएस और हिंदी में पास होते हो तो निबंध लेखन के लिए आपको जो है सेकंड के लिए आपको बुलाया जाएगा, जिसके लिए आपको दो घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा अच्छे से समझ लेते हैं कौन से क्या, जैसे ऊपर मैंने प्रारंभिक परीक्षा यानी प्री की मैं बात करूं तो इसके लिए मैंने एक टेबल बनाया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो सामान्य अध्ययन होगा टोटल आप देख सकते हो 140 प्रश्नों की संख्या होगी और इसमें 140 अंक मिलेंगे आपको। हिंदी में 60, ठीक है, हिंदी हिंदी में 60 प्रश्नों की संख्या रहेगी और ये जो है 60 नंबर के होंगे। तो ओवरऑल देखा जाए कि देखा जाएगा कि देख सकते हो कि 200 क्वेश्चंस बनते हैं और आपको 200 अंक मिलेंगे और इसमें एक बटा तीन का वन ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री का जो है निगेटिव मार्किंग है, ठीक है। ये प्री की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। प्री में जब आप क्वालिफाई फाई हो गए तो आपको हिंदी हिंदी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपीएससी या काफ़ी जो है तैयारी कर रहे हैं अलग अलग लेवल के लो, तो निबंध लेखन और ये सारी चीज़ें जो ऑलरेडी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो सेकंड पेपर बहुत ही मेरे हिसाब से ईजी होना चाहिए, ठीक है। तो सेकंड पेपर में आपको देखिए क्या मिलता है, हिंदी बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी ऑप्शनल वालों के लिए तो मतलब एक तरह से बल्ले बल्ले है ये चीज़ें, ठीक है। तो हिंदी में क्या आपको मिलेगा, जैसे कि गद्य पद्य मिलते हैं, ठीक है, परंपरागत प्रश्न आपको मिलेंगे, ठीक है, खंड एक से, ठीक है, सेकेंड वाले पेपर में जब आपको बुलाया जाएगा, ठीक है, और कुल जो है 120 अंक के होंगे, ठीक है। और सामान्य ज्ञान और सामान्य व्याकरण सेकेंड खंड होगा उसमें, उसी पेपर में होगा, ठीक है, ये 60 नंबर के होंगे, ठीक है। और लास्ट में आप देख सकते हो हिंदी निबंध, यानी अभी मैं इसको डिफाइन करूंगा, ये ये चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगी अच्छे से, मैं नीचे अभी लिखा हुआ हूँ सारी चीज़ों को, इसको डिफाइन करेंगे अच्छे से और आप समझ सकते हो सारी चीज़ों को, एग्जाम पैटर्न कैसे, क्या चीज़ें कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो और तीसरा आपको उसी पेपर में मिलेगा थर्ड वाला खंड में 120 अंक का होगा, जिसमें आपको निबंध लिखना पड़ेगा और निबंध किसी भी टॉपिक पे आपको दे सकते हैं। ओवरऑल आप देख सकते हो कि आपको टोटल 400 अंक मिलेंगे, ठीक है। तो ये जो है सेकेंड पेपर का आ, ये है आ, नंबर है, और पहले वाले पेपर का 200 200 अंक मिलेंगे, ठीक है।
अच्छा, बात करें पहले वाले पेपर का, सामान्य विज्ञान में। सामान्य विज्ञान में जैसे आपने इलाहाबाद हाई कोर्ट का आर ओ एर ओ देखा होगा, सारे सारी चीज़ें वही चीज़ें हैं यहाँ पे भी, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन होगा, सामान्य ज्ञान होगा, अर्थव्यवस्था होगा, भारत का इतिहास होगा, भारत राजतंत्र एवं संस्कृति होगी, जनसंख्या होगा, पर्यावरण होगा, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या, लिंगानुपात, कृषि अर्थव्यवस्था, इन टॉपिकों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सामान्य बौद्धिक क्षमता <coughs> इससे पूछ पूछे जाएंगे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं यानी करंट अफेयर, ठीक है, विश्व एवं भारत का भूगोल, व्यापार इत्यादि, इन सबसे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। पहला वाला हो गया आपका जीएस में, ठीक है। सेकंड पेपर जो हिंदी का होगा प्री में, ये इसमें आपको हिंदी से पूछा जाएगा। हिंदी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हिंदी की प्रैक्टिस करते रहो अच्छे से, और जो हिंदी ऑप्शनल ले रखे हैं उनके लिए तो बढ़िया है, ठीक है। ये जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, मैक्सिमम यूपीएससी वाले ही इन सारी चीज़ों को मैंने देखा है कि क्वालिफाई भी करते हैं और नॉर्मल भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन हाँ, ये चीज़ें अगर आप हिंदी में अच्छे से जो है आ, मतलब पढ़े हैं तो आराम से निकाल लोगे, ठीक है। तद्भव और तत्सम तत्सम से पूछे जाते हैं, वर्णमाला से पूछे जाते हैं, संधि से पूछे जाते हैं प्रश्न, अनेकार्थी शब्द से, विलोम, पर्यायवाची, वाक्य, शुद्ध वर्तनी, विशेष्य और विशेषण, रस, छंद और अलंकार, समास एवं विग्रह इत्यादि, समास विग्रह इत्यादि से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ओवरऑल ये हिंदी से देख लेंगे कि ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। और क्वेश्चन पे जब आप ये जो है आप प्री क्वालिफाई कर लोगे तो दूसरे पेपर में जब आपको बुलाया जाएगा तो उसके लिए हम बात कर लेते हैं। दूसरे पेपर के लिए जो तैयारी करेंगे वो हिंदी का ही जो है पार्ट है, ठीक है। तो गद्यांश, रेखांकित अंश और व्याख्या, सारांश, इन सबसे प्रश्न पूछे जाएंगे। सरकारी रूप में एक तरह से कह सकते हैं कि ये राइटिंग के लिए, ठीक है, पत्र कैसे लिखा जाता है, सार लेखन, ठीक है, जैसे आपको बोल दिया कोई एप्लीकेशन लिखना हुआ उस पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। विलोम शब्द होगा, वाक्य और एवं वर्तनी होगा, अनेकार्थी शब्द होगा जो कि आपको प्री में स्टार्टिंग में यानी पहले पेपर में जो आपने पढ़ा होगा वो काम आएगी इसमें, ठीक है। इसमें पत्राचार्य होगा, शासकीय एवं अर्धशासकीय पत्र, यानी इस पर आपको पत्र लिखने होगा। जैसे स्टार्टिंग में आपको मैंने बताया गवर्नमेंट के लिए पत्र लिखने होंगे, इसमें भी पत्र लिखना होगा किसी भी जो है टॉपिक पे, ठीक है। अंग्रेजी और हिंदी में शब्दों का रूपांतरण होगा, ट्रांसलेशन टाइप का होगा जैसे होता है, आपने देखा ही होगा जो आपके आपको यूपीएससी में ऑप्शनल मिलते हैं ना, हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसफर कर ट्रांसलेट करना और इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट करना, ये दोनों चीज़ें आपको इसमें भी मिलेगी, ठीक है। इसमें मुहावरे एवं लोक, लोकोक्तियाँ रहेंगी और निबंध लेखन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चीज़ें आप देख लेना, निबंध आपको टॉपिक दिया जाएगा निबंध लेखन पे, और यही आप देख सकते हो स्टार्टिंग में वही वही सबसे ज़्यादा नंबर का होता है, ठीक है। और कंप्यूटर ज्ञान इत्यादि से ये प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। और कुछ वैकेंसी में मुझे लगता है कि अब तो आने वाली सभी वैकेंसियों में टाइपिंग बहुत मस्ट कर देगा, हो सकता है, लेकिन आरओ के लिए अगर बात करो, ए आर ओ के आर ओ के लिए जो है टाइपिंग नहीं मांगता था, हो सकता है आप मांगे टाइपिंग, तो आप जो है हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग दोनों अच्छे से सीखे रहें, ठीक है। ये एडिशनल चीज़ें मैं आपके लिए उन लोगों के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंस है किसी भी एग्जाम के लिए भी हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग अगर आ जाता है जैसे कि, तो आप कोई भी भर सकते हो आराम से, और आपके लिए भी बेस्ट रहेगा कि कम से कम हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग आपने सीखा हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों की आप तैयारी करके रखो, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। देख सकते हो कि हिंदी निबंध जो है 120 नंबर के होंगे और जो आपको पत्र लिखने होंगे ये भी आपको 120, गद्यांश ये सारी चीज़ें 120 के होंगे। और सामान्य जैसे वर्तनी ये सारी चीज़ें व्याकरण से पूछे जाएंगे 60 नंबर की, तो ये 400 नंबर के होंगे प्रश्न, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, आप लोग देख लो, ठीक है। और इस वैकेंसी में मैं बता रहा हूँ आपको, ये बहुत ही जो यूपीपीसीएस पीएससी कराता है एग्ज़ाम, ठीक है, ये बहुत ही कड़ाई के साथ बहुत ही स्ट्रिक्टली क्वेश्चन भी इसके हार्ड होते हैं। और इस पे एक ट्रस्ट बना के सकते हो कि इसमें जो चीज़ें आर ओ आर ओ इलाहाबाद की तरह जो हुआ है इसमें इतना नहीं होता है, होता होगा शायद, मैं नहीं कह सकता, बट हाँ एक ये इस पे एक जो है एक विश्वास है कि सही तरीके से जो है ये हायरिंग करता है, ठीक है। तो आप जो है इलाहाबाद आर ओ आर ओ की जो वैकेंसी आएगी, अभी इसकी वैकेंसी पता नहीं हो सकता है कि आए आए या ना भी आए, लेकिन इसका श्योर है कि इसकी वैकेंसी जो है आएगी, हंड्रेड परसेंट श्योर है। नवंबर मान के चलो, अक्टूबर नवंबर, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया। तो आप जो है अभी से लग जाओ, अच्छे से तैयारी करो और जो है अब निश्चिंत रहो। अभी फेलियर मिला है, एक दो बार फेलियर मिलता है, हर किसी को मिलता है, ठीक है, फिर बाद में सक्सेस तो मिलना ही मिलना है। आपने तैयारी अच्छे से की है, मेहनत की है तो सफलता ज़रूर मिलेगी। तो इन सारे पैटर्न्स को नोट कर लो, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। एक बार सेट कर लो, अपने एक टाइम टेबल में भी नोट कर लेना सारी चीज़ों को लेके, ठीक है, और इसी बेस पर आप तैयारी करना शुरू कर दो, ठीक है। यानी जब इसका फॉर्म आएगा तो आपको बिल्कुल भी समय नहीं मिलेगा तैयारी करने के लिए, और जो है इसका एग्ज़ाम भी बहुत जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप जो है समझ गए होंगे यूपी पीएससी की तरफ से जो आर ओ आर ओ की वैकेंसी है उसमें क्या पैटर्न्स होते हैं, क्या सारी चीज़ें होती हैं और उसके बाद वैकेंसी कब तक आएगी, ठीक है। और इस वीडियो में जो है आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन दी गई है और ये 2022 के अकॉर्डिंग दी गई हैं, ये सारी चीज़ें जो चीज़ें चल रही हैं अभी भी अभी, ठीक है। तो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। और ये थोड़ा लास्ट जो मैंने बताया था इंटरव्यू वाला साक्षात साक्षात्कार जो है अब हटा दिया गया है, इंटरव्यू आपका नहीं होगा, दो एग्जाम्स होंगे, प्री और मेंस, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों इस जो है चैनल पे मैं गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज आती हैं उनके प्लान स्ट्रेटजी, आप लोगों को करंट अफेयर और आप लोगों को जीएस ये सारी चीज़ें इस पर अपलोड होती रहती हैं। तो गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड जितनी अगर आप इंटरेस्टेड हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस यही तक, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.